मैं यह नहीं कहूँगा कि हाल फिलाल में यह सबसे बेस्ट ट्रिलर मैंने देखा है बट भाई साब क्या नॉस्टैल्जी आ गंदा हिट होता है I mean यान सारी चीजे एक तरफ मगर हमारा ट्रांस्वामर्मर्स के लिए आशकी एक तरफ मतलब कि स्टूडियो को बस बताने की दे रही है कि सुनो एक ट्रांस्वामर्स के पिक्चर आया जा रही है और मैं जला जाओंगा अंगूठा लगाने के लिए मगर खैर अपने फैन जोन से थोड़ा सा नीचे जाके एक्चिल में डिसकस करते हैं कि यह ट्रिलर है क्या तहानी सेट है 1994 में जहां एक आर्कियोलोजिस का जोड़ा ब्रुक्लिन में किसी प्राचीन जंग के बारे में पता चलता है जिसको वो अपने globe throtting adventure के साथ experience करते हैं जहां Autobots, Transformers की तीन और factions के साथ एक संधी करते हैं अपने आने वाले सबसे बड़े खत्रे से लड़ने के लिए जो कि है Unicron एक literal planet eater और उसकी army versus Autobots, Maximals, Predacons और Terracons क्योंकि इससे पहले जो हमें teaser देखने के मिला था वो अब तक हमें ऐसे ही लग रहा था कि Autobots और Maximals मिलके Predacons और Terracons से लड़ेंगे मगर अब Unicron का है इसमें danger exist करना अभी से ही भाई ये सारी चीजे पागलो वाले stakes हैं जो कि काफी काफी दूर की picture के लिए बात हैं एक planet eater और उसकी armies ये कैसे लड़ेंगे जिसके बीच में Autobots और Maximals को Predacons और Terracons से भी ने पढ़ना है और अपने आप इसी मदभेद को भी दूर करना है अब खेर उन्होंने अपने गांट पर दिया तो बारी लिया है तो देखते हैं इसे कैसे हैंडल करते हैं मगर अभी boring stuff पर जाने से पहले मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि ट्रेलर देखके मैं बहुत excited हो गया था मुझे बहुत मसा आ रही थी मैं काफी चिलनाने की कोशिश भी कर रहा था लेकिन काफी सोचने विचारने के बाद मैंने ये बात महसूस भी की कि PJ Cat ट्रेलर तुझे actually मैं बहुत ज़ाद अदमदार लगा था या फिर बस तेरा nostalgia तुम्हें हिट कर रहा है and by that means अगर आपको भी ये feel हो रहा होगा कि जिस हिसाब से सिनेमाटोग्राफिये Transformers को जैसे present किया गया है उनका CGI भी जैसा है बहुत ज़ादा impressive नहीं है जो कि मैं मानता हूँ कि भाई बाहिज़त तोर से अपने source material के लिए बहुत ही ज़ादा close थे मगर जो substance की बात होती है वो कुछ खास नहीं था मगर मैं फिर भी इसे देखने जाओंगा सरूर देखने जाओंगा जो कि मेरा इसके लिए डर इसके early reaction and review से थोड़ा-थोड़ा mail भी खा रहा है unfortunately मगर फिर भी Optimus Prime भाहिया ने बुलाया है और हम ना जाए ऐसा हो नी सकता है जिसमें मुझे actually में Unicron का concept बहुत ही पसंद आया and Transformers के lore में actual में ये super giant galactic entity है जो भाई समय समय पी humanoid का भी form ले लेता है and Transformers के lore में उसे किसी godly being की तरह भी denote किया जाता है as a force of chaos की तरह जो कि actually वे Greek myths के origin से काफी similar है जिसमें Unicron has no allegiance to no one ना Autobots ना Desserticons in fact कि वो इतना powerful है कि अगर दोनों sides भी साथ हो जाए तो तब भी उसके ज़ाट के बाल के बराबर भी नहीं हो पाते मगर यही तो beauty है Unicron को हराने के लिए उसे भाई force से हराए ही नहीं जा सकता उसको हराने के लिए सबका दिमाग एक करना पड़ता है अब यह harami even time and space को भी manipulate कर सकता है जिसकी help से वो powerful minions की armies बना सकता है जो कि बहुत बुरी तरीके से लड़ती है काफी savage और ruthless होती है जिसको हमने इस Trilla की final fight scene में देखने को मिला ही जिसमें मैं बोलूंगा देखने में it's pretty good मुझे Unicron बहुत बसंदा है climax भाई excited करता है आपको पूरी proper battlefield देखने को मिलती है अभी से ही I mean यार ऐसा MCU को करने में 10 से 12 साल लग गए थे तब जाके हमें एक ground battle देखने को मिल थी proper बड़ी field में अभी से ही अपनी universe की दूसरी picture में ऐसा खेला चालू कर दिये है जिस पे देखते हैं यार कि मतलब actually में हमें इतना सब कुछ बता के बताना क्या चाहते हैं अभी से ही planet eaters, autobots, battlefield, transformers, उनकी पूरी कुंडली सब कुछ बता देने का मतलब क्या होता है कि चाहे तो भाई actual में वो अपनी lore को इज़त करते हुए for real figure out कर चुके हैं कि कहानिया इज़त से और proper entertainment के साथ कैसे दिखानी है क्योंकि जिसपे से बता दू इस picture के बाद ही अगले साली July में एक sequel हमें देखने को मिलने माला है जिसको Toy Story 4 के director direct करने वाले है और इसके बाद हमें Blue Beetle के director भी Transformers के तीसरी नहीं, इस reboot की चौथी picture बनाते हुए नसार आने वाले है नहीं बता रहा हूँ, यह पूरा plan बना के रखे हुए है तुम्हें सांस भी लेने नहीं देंगे और क्या गुड़ा गड़ित बना के रखे हुए है भाई वो तो release के बाद ही पता चलेगा या फिर जो इतना कुछ ठूसा है इन्होंने अपनी इस कहानी में यह सकता है कि अभी भर के दिखा देते हैं ताकि आगे के लिए चीज़े सेफ हो जाए क्या पता, वो तो देखने के बाद ही पता चलेगा मगर अभी के लिए मैं तयार हूँ कम सकम ये transformer movie देखने के लिए क्योंकि भाई 6-7 साल हो चुकी है अभी proper transformer movie देखते हुए तो देखते हैं भाई कैसा बनाएं उन्हें और येस इसे produce Michael baby कर रहे हैं तो अगर picture कहीं से भी गडबर निकली है फिर खराब निकली तो वह भी गाली खाएंगे तो बता तुम्हें क्या लगता है क्या तुम्हें भी trailer pump करता है जहां actually में जब तुम भी महसूस करते हो तो reality कुछ और है या फिर तुम्हें पता है कि picture actual में कांड करती है तो मगर फिर भी अपन सब देखने जाएंगे अपने opinions में कमेंट ज़रूर बताना और इनी साथी बातों के साथ-साथ Marvel की यानि की Sony की पहली R-rated movie आने वाली है Deadpool और Logan से inspired होते हुए जिसके लिए मैंने अपनी इस video वीडियो और सारी information तुम्हें दी हुए जाके जरूर से check out करना और पताना जरूर की कैसा लगा और तब तक के लिए देखते रहें पीजे एक्सप्लेइन